अस्सलाम वालेकुम डियर तालिब इल्म, डियर स्टूडेंट्स। आज का हमारा जो टॉपिक है वो है बेसिक इंग्लिश grammar का, जिसमें हमारे पास is, am, are, was, were का यूज़ है, यानी यूज़ ऑफ हेल्पिंग वर्ब। जब भी आप किसी मुल्क या कहीं पर भी जाएंगे तो वहाँ पर हमें कोई ना कोई ज़ुबान की ज़रूरत होती है, तो उस मुल्क की ज़ुबान हम नहीं सीख सकते, तो लिहाजा हमें जो सीखनी पड़ती है वो इंटरनेशनल लैंग्वेज है और वो है इंग्लिश। अब इंग्लिश में सबसे आसान तरीक़ाकार जो है, जो आसान मेथड है, वो ये है कि सबसे पहले आप is, am, are, was, were का इस्तेमाल लाजमी सीखें ताकि आपकी बुनियाद बिल्कुल बेहतरीन तरीके से रखी जाए। तो ये वर्ड मैंने लिख रखे हैं is, am, are, was, were. अभी कहाँ पर किस तरह से यूज़ होते हैं और कैसे सवालिया और इनकारिया बनते हैं वो मैं आपको सादा जुमले इसके सिखाता हूँ। अब फॉर एग्ज़ाम्पल सबसे पहले हम सादा जुमले इसके बना लेते हैं। अब सादा जुमला जब हम इसका लिखेंगे, जिसको हम सिंपल सेंटेंस कहते हैं, फॉर एग्जांपल इज़ का हम लिखते हैं, तो इसका अगर हम लिखते हैं कि जी he is a doctor, he is a doctor, वो एक डॉक्टर है। अब ये हमारे पास जुमला बन गया, वो एक डॉक्टर है। यह हमारे पास जुमला बन गया सादा जुमला। और इसी तरह से फॉर एग्ज़ाम्पल आई का हम जुमला बनाते हैं तो I am, I am happy, मैं खुश हूँ। ये बन गया हमारे पास आई का जुमला, I am happy, मैं खुश हूँ, मैं खुश हूँ। इसी तरह से आर का जुमला बना लेते हैं। For example we are siblings, we are siblings. अब वी आर सिबलिंग्स जो है इसका मतलब है कि हम बहन भाई हैं, हम बहन भाई हैं, वी आर सिबलिंग्स। अच्छा, इसी तरह से अब हमारे पास जुमला है वाज का, <coughs> सॉरी वाज का। For example I was happy, मैं खुश था, I was happy, ये बन गया हमारे पास मैं खुश था। इस तरह से वर का इस्तेमाल, वर हमारे पास यानी कि वाज की जमा है, तो लिहाजा हम बनाएंगे for example they were good player, they were good player, वो अच्छे खिलाड़ी थे। अब देखें ये हमारे पास जुमले बने। बिल्कुल आसान तरीका है इनका बनाने का। सबसे पहले आपको क्या करना है कि आप इसमें सब्जेक्ट लगाएंगे। सब्जेक्ट समझोगे अपने पास, इसमें जो हमारे पास सब्जेक्ट होगा वो अपने पास है I, you, we, she, he, it, they और ये दिस वगैरह, ये या कोई भी नाम, ये हमारे पास सब्जेक्ट है। उसके बाद आप इस जुमले में लगाएं हेल्पिंग वर्ब। हेल्पिंग वर्ब मैं आपको बता चुका हूँ कि is, am, are, was, were, इसका हम इस्तेमाल सीख रहे हैं, ये हमारे पास हेल्पिंग वर्ब है। उसके बाद आप लगाएंगे ऑब्जेक्ट। ऑब्जेक्ट अपने पास कुछ भी हो सकता है, जैसे इसमें हैप्पी है या सिबलिंग्स है, कोई भी, यानी तीसरा वर्ड अपने पास जो होगा वो सब्जेक्ट कहलाएगा। तो इस फार्मूले के तहत आप अब ये लफ्ज़ रखेंगे तो आपके जुमले ख़ुद ब खुद बनते जाएंगे। अब देखें, ये तो मैंने बनाया आपके सामने सिंपल जुमले। अब हमें बनाना है इसके इनकारिया। इनकारिया के लिए आपको क्या करना होगा कि सिंपल तरीका, इन्हीं जुमलों में आप हेल्पिंग वर्ब के बाद नाट का इजाफा कर दें। यानी कि फार्मूला मैं लिख देता हूँ, सब्जेक्ट, सब्जेक्ट के बाद हेल्पिंग वर्ब, उसके बाद आप नाट लगाएं और फिर आप ऑब्जेक्ट लगा दें, ये ऑब्जेक्ट आ जाएगा यहाँ पर। अब फॉर एग्जांपल कोई अब इसी जुमले को हम ले लेते हैं। देखो, he is a, he is a not, he is a not doctor, he is a not doctor, वो वो एक डॉक्टर नहीं है, he is a not doctor. देखें बन गया वही जुमला। I am not happy, I am not happy, ये हमारे पास इसका जुमला बन गया। देखें मैं खुश नहीं हूँ, I am not happy. इसी तरह से हम बहन भाई हैं, इसका बना दें we are not siblings, we are not siblings. अब इसी तरह से हमारे पास वाज और वर और दे का बनेगा। तो I think कि वाज वर का जो बनेगा जुमला वो आप मुझे कमेंट्स में लिख कर भेजेंगे कि वो कैसे बनेगा। उसके बाद मैं आपको दूसरा इसका प्रोसेस जो सिखा रहा हूँ वो है हमारे पास सवालिया जुमला, कि जी सवालिया जुमला कैसे बनेगा, यानी जिसको हम कहते हैं इंट्रोगेटिव। इंट्रोगेटिव इसका बिल्कुल आसान होता है। सबसे पहले आप क्या करेंगे, जो हेल्पिंग वर्ब है उसको आप शुरू में ले आएँ, यानी इसका फार्मूला इस तरह से लिख लें आप, एच वी यानी हेल्पिंग वर्ब, फिर आप लिखें सब्जेक्ट और फिर आप लिखें ऑब्जेक्ट।
ये हमारे पास बन जाएगा हेल्पिंग वर्ब यानी कि सवालिया का फार्मूला। अब कैसे देखें, अब हम वाज वर वाले को ले लेते हैं या एक ही ले लेते हैं। चलो, क्या वो डॉक्टर है? Is he a doctor, क्या वो एक डॉक्टर है? अब देखें जुमला सवालिया बन गया। इसमें आप व्हाट या व्हेन इस्तेमाल करने की ज़रूरत नहीं है, इज़ एम आर, ठीक है। इसी तरह से फॉर एग्जांपल अगर एम का जुमला है, एम आई हैप्पी, क्या मैं खुश हूँ? ये देखें जुमला सवालिया बन गया, एम आई हैप्पी, क्या मैं खुश हूँ, क्या मैं खुश हूँ। अब देखिए इसमें कोई भी वाट लगाने की ज़रूरत नहीं है आपको, सिंपल तरीके से आप जुमले ऐसे बना सकते हैं। अगर वाज का आपको बनाना है बिल्कुल इजी, तो वाज आप शुरू में ले आएंगे। For example was I happy, क्या मैं खुश था? ये जुमला हमारे पास ये बन गया, देखिए क्या मैं खुश था, वाज आई हैप्पी, क्या मैं खुश था। अगर आपको वर का बनाना है तो वर का भी आप बिल्कुल इसी तरह से बना सकते हैं, वर दे प्लेयर, यानी क्या वो खिलाड़ी थे। देखें जुमला सवालिया बन गया आपके पास। तो इंग्लिश की grammar जब आपका इंग्लिश सीखने का मूड हो तो ये चीज़ जहन में रखें कि सबसे पहले इसकी आपको बुनियादी चीज़ सीखनी है, और बुनियादी चीज़ इसकी जो है वो है is am are was were have has had should would could. बाकी जो लफ्ज़ बाकी हैं इंशाल्लाह वो मैं आपको दूसरी वीडियो में सिखाऊंगा। कोशिश करें पाबंदी से इन चीज़ों को थोड़ा सा रिवाइज़ करें और इनको दोहराते रहें, तो इंशाल्लाह बहुत जल्द आप इंग्लिश सीख जाएंगे और बाकायदा रवानी से आप इंग्लिश बोलेंगे। तो I hope you will learn, you will see my, you will watch my videos. तो उसके अलावा देखें हमारा चैनल है, इसको सब्सक्राइब भी करें और कोशिश करें कि अपनी grammar को अच्छे से अच्छा करें। Best of luck.